वो TWELFTH HOUSE का है। हम कह सकते हैं TWELFTH House Lord की आज हम बात करने जा रहे हैं कि TWELFTH House Lord क्यों बहुत एक इम्पोर्टेंट प्लैनेट है, उसका जो डोमेन है वो क्यों इम्पोर्टेंट है, और TWELFTH HOUSE या TWELFTH Lord आपके जीवन का एक ऐसा एस्पेक्ट है या ऐसा एक डोमेन है जो कहीं ना कहीं भौतिक और आध्यात्मिक दोनों चीजों को कनेक्ट करता है। वैसे तो संपूर्ण ज्योतिष की अगर हम बात करें ना, तो ज्योतिष स्वयं अपने आप में एक ब्रिज है, एक पुल है, जो आध्यात्मिक और भौतिक दोनों जीवन के बीच में एक बहुत इंपॉर्टेंट कड़ी है। तो आज जो TWELFTH Lord की हम बात करेंगे ना, वो दोनों एस्पेक्ट में बात करेंगे कि TWELFTH Lord जो है उसका मटीरियलिस्टिक एक नेचर कैसा है, मतलब मटीरियल वे में वो कैसे कार्य करता है, और आध्यात्मिक रूप से वो किस तरीके से कार्य करता है। सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि सिर्फ ये जो फिनोमिना है ये सिर्फ TWELFTH Lord पर लागू नहीं होता, जो हम कह रहे हैं भौतिक और आध्यात्मिक। आप किसी भी हाउस लॉर्ड की बात करोगे, किसी भी घर के स्वामी की बात करोगे, तो आपको उसमें आध्यात्मिक और भौतिक दोनों चीजों का समावेश जो है वो मिल जाएगा, राइट। मैं उसका एक उदाहरण देता हूं, ठीक है। हम नॉर्मली त्रिक भावों को अच्छा नहीं मानते हैं ज्योतिष में ना, त्रिक भाव जो होते हैं 6 8 12, उसको बहुत अच्छा नहीं मानते। तो त्रिक भावों में 3 भाव आ गए, छठा भाव आ गया, आठवां भाव आ गया, बारहवां भाव आ गया। अब क्योंकि हम बात 12वें भाव की कर रहे हैं तो इसको हम बाद में कंसिडर करेंगे, पहले 6 8 को कंसिडर कर लेते हैं कि मान लीजिए आपके द्वादश भाव का स्वामी, 12वें भाव का स्वामी यदि आपका छठे भाव में बैठ जाए या अष्टम भाव में बैठ जाए तो ये किस तरीके से कार्य करेगा। तो मान लो किसी का 12वें घर का स्वामी छठे घर में बैठ जाए, ठीक है। अब आप भौतिक रूप से क्या प्रिडिक्शन देंगे व्यक्ति को, मटीरियलिस्टिक प्रिडिक्शन क्या बनेगी? आप ये कहेंगे व्यक्ति को कि भाई देखो ऐसा है कि अगर तुम नौकरी करोगे ना तो तुम्हें नौकरियाँ या तो बदलनी बहुत पड़ेंगी। TWELFTH Lord यदि 6th हाउस में होगा तो ऐसा व्यक्ति या तो अगर नौकरी करेगा ना तो या तो नौकरियाँ बदलेगा बहुत, मतलब टाइम टू टाइम चेंज करता रहेगा जॉब, या किसी ऐसी संस्था में नौकरी करेगा जो विदेश से जुड़ी हुई हो या विदेश में हो, ठीक है।
में।
तो दो प्रिडिक्शन तो ये बनेगी कि अगर TWELFTH Lord सिक्स्थ हाउस में हुआ और व्यक्ति को नौकरी करनी पड़ी तो ये व्यक्ति नौकरी जो है वो वैसी जगह पे करेगा, ठीक है। ये एक एस्पेक्ट हो गया मटेरियल वर्ल्ड का। अब दूसरे वर्ल्ड पे आते हैं भाई, या मटेरियल वर्ल्ड को पूरा कंप्लीट कर लेते हैं। एक व्यक्ति ये भी कह सकता है कि बारहवें घर का स्वामी यदि छठे भाव में है, बारहवें घर का स्वामी यदि छठे भाव में है और पीड़ित अवस्था में, पीड़ित अवस्था मतलब वो राहु केतु के इन्फ्लुएंस में आ गया या और किसी नेगेटिव ग्रह के इन्फ्लुएंस में आ गया, तो ऐसे व्यक्ति को नींद संबंधित प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। उसको नींद अच्छे से नहीं आएगी और साथ ही साथ उसके मैरिटल रिलेशंस भी खराब हो सकते हैं, क्योंकि बारहवां घर बेड का है, शैया सुख का है, तो ऐसे व्यक्ति को शैया सुख नहीं मिल पाएगा, क्योंकि बारहवें घर का स्वामी एक तो छठे में आ गया, ऊपर से पीड़ित भी हो गया, तो दोनों बातें हो गई। तो इस कारण से हम ये कह सकते हैं कि भाई इसकी मैरिटल रिलेशंस में प्रॉब्लम आ सकती है बिकॉज TWELFTH Lord सिक्स्थ में। दूसरा हम ये भी कह सकते हैं कि भाई छठा घर जो है वो बीमारी का है, और जब छठे घर के अंदर वो बारहवें घर का स्वामी बैठेगा तो अपनी सातवीं दृष्टि बारहवें घर को डालेगा। तो हम ये भी कह सकते हैं कि ये व्यक्ति जो है इसका अधिकांश जो धन है या जो अधिकांश जो इसका व्यय है वो किन चीजों पे होगा? वो रोग पे होगा, डिजीज पे होगा, रिपु पे होगा। रिपु मतलब शत्रु, शत्रु पर खर्चा आप कहाँ करते हैं? कोर्ट में करते हैं, कोर्ट कचहरी में करते हैं, या ऋण में होगा। आप ऋण ले लेंगे, आप लोन ले लेंगे, वो लोन आपके ऊपर इतना प्रेशराइज्ड मतलब आपको कर देगा कि उसके कारण से आपको लॉसेस झेलने पड़ेंगे। तो बारहवें घर का स्वामी छठे में क्या कह रहा है? रोग रिपु ऋण है। तो ये क्या हो गया? ये एक मटीरियल वर्ल्ड यानी कि एक भौतिक जगत में आप किस तरीके से इसे गुजरेंगे, ये उसका एक, एक पिक्चर है। ऐसा नहीं है इसके अलावा और चीजें नहीं होंगी, हम पूरा एक बड़ा वो लिख सकते हैं इस चीज पे, बहुत बहुत बड़े लेवल पे इसको डिस्क्राइब कर सकते हैं। जब बारहवें का लॉर्ड छठे में बैठे तो क्या होगा, बट आमतौर पे वो एक ओवरव्यू के रूप में हम ये सब बातें बोल सकते हैं जो अभी हमने कही। अब आते हैं इसके आध्यात्मिक पार्ट पे कि इससे जुड़ा हुआ अध्यात्म कैसा है। बारहवें घर का स्वामी जब छठे घर में जाता है तो इससे जुड़ा अध्यात्म कैसा है। बारहवां घर जो है जिसको आप मुक्ति के लिए देखते हो, तो मुक्ति का जो सबसे पहला रीजन है, जो सबसे पहला जो मुक्ति का कारण बनती है, वो दो चीजें बनती है। और जब भी व्यक्ति के मन में मुक्ति का भाव आएगा, मुक्ति के भाव को अगर आज के मॉडर्न डे इंटरप्रिटेशन में देखें ना हम, तो व्हाट इज मुक्ति? मुक्ति means you feel very free, अगर आप अपने आप को बहुत फ्री फील कर रहे हैं ना, फ्री कहां से? फ्री शरीर से फ्री नहीं, अपनी सोल से अगर फ्री कर रहे हैं, अब आप, आप अपने हृदय से अपने आप को बहुत आजाद महसूस अगर कर रहे हैं, तो आप समझिए कि आप मुक्ति के कहीं ना कहीं करीब हैं। लेकिन मुक्ति आती किन कारणों से? मुक्ति दो कारणों से आएगी। पहला समर्पण, दूसरा त्याग। अब समर्पण जिसको हम क्या कहते हैं, सरेंडर करना कहते हैं। सरेंडर करना ना, कि भगवान के प्रति क्या करना पड़ता है, सरेंडर करना पड़ता है, समर्पित करना पड़ता है। और त्याग मतलब, त्याग मतलब बलिदान, किसी चीज को जाने देना। अब आज के डेट में जब हम TWELFTH HOUSE को देते हैं या TWELFTH HOUSE को देखते हैं तो हमें क्या पढ़ाया जाता है, हमने क्या पढ़ा है इसको कि TWELFTH HOUSE लॉस है। TWELFTH HOUSE लॉस है। लॉस किस चीज का है? लॉस उस चीज का है जिसको मैं अपना मान के चल रहा हूं। जब मैं किसी चीज के अंदर अपने का भाव नहीं रख रहा, मैं का भाव नहीं रख रहा, मेरे का भाव नहीं रख रहा, तो फिर बारहवां घर लॉस नहीं हुआ, फिर वो आजादी हो गया, फिर वो मुक्ति में तब्दील हो गया। ये लॉस कब तक है? ये लॉस तब तक है जब आपके अंदर मैं का भाव जीवित है। जिस दिन मैं का भाव जो है वो अंत हो गया, तो ये बारहवां भाव जो है ना, ये मुक्ति का भाव बन जाएगा, फिर ये नुकसान का भाव नहीं रहेगा। फिर आप किसी को ये नहीं कहोगे यार मेरा TWELFTH LORD ना सिक्स्थ में है तो इसने तो मेरे को परेशान कर दिया। आप ये नहीं कहोगे, आप ये कहोगे कि छठे घर में मेरी षड्रिपु है। षड्रिपु क्या है? काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर्य। तो अगर TWELFTH LORD किसी का सिक्स्थ हाउस में है और उसके अंदर त्याग और समर्पण की भावना है, तो ये जो उसकी भावना है ना, ये उसके छह प्रकार के शत्रुओं को उसका नाश करने में उसकी मदद करेंगी। इसलिए जब TWELFTH LORD सिक्स्थ हाउस में आए तो पराशर जी ने क्या कहा? पराशर जी ने कहा ये राजयोग है। कौन सा राजयोग है? अब आदमी खुश हो जाएगा, राजयोग मतलब मैं इतना बड़ा धनी आदमी बन जाऊंगा, मैं ये कमा लूंगा, वो कमा लूंगा। दैट इज नॉट राजयोग। राजयोग मीन्स स्वयं पर राज करने का योग। ये जो षड्रिपुएं हैं ना, ये षड्रिपुएं आपको आप पर राज नहीं करने देती, मतलब आपको somebody else is controlling you. और जब दूसरा कोई आपको कंट्रोल कर लेगा तो आपको गुस्सा भी आएगा, आपके अंदर मोह भी बढ़ेगा, आपके अंदर आसक्ति भी आएगी, सब कुछ आएगी। लेकिन जिस व्यक्ति में त्याग आ गया ना, जिसमें समर्पण आ गया, उसके लिए TWELFTH LORD in sixth house जो है ना, उसकी मुक्ति का कारण बन जाएगा। क्योंकि TWELFTH LORD in sixth house में वो TWELFTH HOUSE को देखता है, उसको सशक्त करता है। इसलिए जिस व्यक्ति के TWELFTH LORD सिक्स्थ हाउस में हो और वो व्यक्ति अपने मुख से ये कह दे कि मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे कोई क्या कहता है, कोई मेरी निंदा करता है, कोई मेरी तारीफ करता है, कोई मेरे को नुकसान देता है, कोई मेरे को फ़ायदा देता है। अगर ऐसा व्यक्ति आपको कहीं दिख जाए ना जिसका ट्वेल्थ लॉर्ड सिक्स्थ में है और उसको देखकर, उसको सुनकर नहीं, क्योंकि कहने को तो कोई भी आपसे व्यक्त कर देगा इस बात को, लेकिन अगर किसी को देखकर आपको यह भाव आ जाए कि इस व्यक्ति में आसक्ति नहीं है, इसमें त्याग भी है, समर्पण भी है, तो समझ लेना twelfth lord in sixth house उसको जो चाहिए वो दे रहा है। ये बाकी लोगों के लिए आपसे कभी शिकायत नहीं करेगा, ये कहेगा ठीक है, कष्ट है, कट रहा है। तो यहाँ ये जो ट्वेल्थ लॉर्ड है ना, ये इसकी षड रिपुओं का नाश करता चला जाएगा। ना इसमें काम रहेगा, ना इसमें क्रोध रहेगा, ना इसमें मोह रहेगा, ना मद, ना मत्सर्य, सब चीजों से मुक्त हो जाएगा। और एक बात बताता हूं मैं तुम्हें, जब कोई व्यक्ति किसी चीज का त्याग नहीं कर पाता, किसी चीज को अपने मन से निकाल नहीं पाता ना, इसका अर्थ यह है कि वहाँ उसका बारहवां घर श्रेष्ठ कार्य नहीं कर रहा है, उसने अपने बारहवें घर को नेगेटिव कर लिया है। मेडिकल Astrology में जब आप मेडिकल Astrology पढ़ोगे ना, तो मेडिकल Astrology में एक फिनोमिना आता है साइकोसोमैटिक डिजीज का। और डिजीज के रूप में हम ये भी कहते हैं कि हर डिजीज के पीछे एक इमोशनल कॉज काम करता है, यानी कि कोई एक सर्टेन इमोशन है, आपने वो इमोशन अपने अंदर स्टोर कर लिया, अब वो इमोशन जो है आपके अंदर वो शारीरिक कुरीतियों को जो है वो ट्रिगर कर देगा आपके अंदर। लेकिन अगर आपका ट्वेल्थ लॉर्ड सिक्स्थ हाउस में है, ट्वेल्थ लॉर्ड छठे घर में है और आप अपने मन से चीजों को निकाल नहीं पा रहे। अब मैं अगर आप लोगों से पूछूँ कि शत्रुता का भाव कौन सा घर है?
Six house
छठा घर है। और त्यागने का भाव कौन सा है?
twelve
बारहवां घर। अब ट्वेल्थ लॉर्ड अगर सिक्स्थ हाउस में है और किसी ने किसी व्यक्ति के प्रति बहुत एक नेगेटिव भाव अगर रख लिया ना, कौन सा नेगेटिव भाव रख लिया कि यार इसने मेरे को ऐसा कहा था, इसने मेरे साथ में ऐसा किया था, इसने मेरा वहाँ इंसल्ट की थी, अगर आपने ऐसा किया ना तो आप जानते हैं क्या करेंगे, आप अपने शरीर में एक बीमारी को जन्म दे देंगे। क्योंकि ट्वेल्थ लॉर्ड ने क्या ट्रिगर कर दिया? सिक्स्थ हाउस को ट्रिगर कर दिया।
हाउस को ट्रिगर कर
और ये आपने पॉजिटिव ट्वेल्थ लॉर्ड से ट्रिगर नहीं किया, उसको उसको नेगेटिव ट्वेल्थ लॉर्ड से ट्रिगर कर दिया। आपने ट्वेल्थ हाउस की नेगेटिव जो ऊर्जा थी उसको ट्रिगर करके आपने छठे घर को ट्रिगर कर दिया, इसलिए अब आपको बीमारी होगी ही होगी। अब इसमें आप ज्योतिषी को या ज्योतिष को दोष मत दीजिएगा, ये इसके पीछे का अध्यात्म है कि भाई क्यों इसको बीमारी हुई, क्योंकि ट्वेल्थ लॉर्ड सिक्स्थ में था। अब जिस व्यक्ति के ट्वेल्थ लॉर्ड सिक्स्थ में हो उससे देखो, उससे पूछो, अगर वो व्यक्ति आपको बहुत बीमार दिखे ना तो उससे पूछना, यार तू किसी आदमी का कुछ किया हुआ छोड़ नहीं पाता क्या? नहीं यार मुझसे छूटता नहीं है, मेरा मन करता है कि बस जो करना है अभी कर दो इसके साथ।
और जब तक मैं उसके साथ कर नहीं लेता वो चीज ना मेरे अंदर घूमती रहती है, घूमती रहती है। इसका अर्थ यह है कि यदि आप उसके शुभ चिंतक हैं तो आप उसको बताएंगे कि जब तक आप इस विचार का त्याग नहीं करेंगे तब तक ये बीमारी आपका पीछा नहीं छोड़ेगी। ये शत प्रतिशत सत्य है, छोड़ नहीं सकते आप इसको। यही TWELFTH Lord जब अष्टम भाव में बैठ जाए, बारहवें घर का स्वामी अष्टम भाव में बैठ जाए, तो अष्टम, अष्टम भाव को एक शब्द मिला है। अष्टम भाव को हम निजी दोष कहते हैं। निजी दोष।
दोष।
अब निजी दोष का अर्थ क्या है? निजी दोष का अर्थ क्या है? निजी दोष का मतलब निजी को क्या बोलेंगे अंग्रेजी में, क्या कहेंगे निजी को? पर्सनल। दोष को क्या कहेंगे? फॉल्ट। तो आठवां घर क्या है? Personal fault. Personal fault. आठवां घर जब जागृत होता है या आठवें घर का स्वामी जब जागृत होता है और आप पीड़ा में आते हैं ना, कोई भी व्यक्ति हो और किसी भी व्यक्ति का अगर TWELFTH Lord एट्थ हाउस में बैठ जाए, बारहवें घर का स्वामी आठवें घर में बैठ जाए, तो इसका अर्थ क्या होता है जानते हो? बारहवें घर का स्वामी क्या कहा मैंने? त्याग है, समर्पण है। अष्टम भाव में बैठ गया, एट्थ हाउस में बैठ गया। अब अगर इस व्यक्ति के अंदर किसी चीज को छोड़ने की, किसी चीज को त्यागने की, किसी चीज को लेट गो करने की अगर इसके अंदर हैबिट नहीं डेवलप हुई, वो प्रवृत्ति इसके अंदर नहीं आई, तो जानते हो क्या होगा? आठवां घर क्रॉनिक इलनेस का है, टर्मिनल इलनेस का है। इसलिए जिस व्यक्ति के TWELFTH Lord एट्थ हाउस में बैठ जाए ना, और TWELFTH Lord एट्थ हाउस में बैठकर एफ्लिक्शन में आ जाए, तो उस आदमी को कहो कि तुझे लेट गो इसलिए करना पड़ेगा कि यदि तुझे अपना जीवन प्यारा है, आठवां घर जीवन है, लॉन्जिविटी है आठवां घर, और यदि तू नहीं चाहता कि तेरे जीवन में तुझे पीड़ा मिले, तू नहीं चाहता कि तेरे अंदर कुछ ऐसे द्वेष भाव जागृत हों जिनके कारण तू मूर्खता कर करके कर करके अपने आप को कष्ट दे, तो तुझे ये भावना त्याग और समर्पण की लानी ही पड़ेगी। इसको आज के समय में अंग्रेजी में हम जानते हो क्या कहेंगे? इसको क्या कहेंगे आज? TWELFTH House, TWELFTH Lord को या TWELFTH हाउस को, जिसको हम त्याग कह रहे हैं, समर्पण कह रहे हैं, इसको आज की मॉडर्न डे लैंग्वेज में, जो आज की जो जनरेशन समझती है ना जिस बात को, क्या कहेंगे? Let go.
Let go.
Let go. किसी ने मुझसे ये ले लिया, लेट गो। किसी ने मुझे ये कह दिया, लेट गो। कोई मेरे को नुकसान करके चला गया, लेट गो। ये त्याग और समर्पण, ये TWELFTH हाउस है।
इसलिए जब हम बात क्षमा की करते हैं, अब मैं अगर तुमसे पूछूं कि क्षमा या फॉरगिवनेस क्या है,
लेट लेट गो ही हो गया हाँ।
क्षमा या फॉरगिवनेस क्या है? लेट गो है ना। तो TWELFTH HOUSE या TWELFTH LORD के अंदर वो लेट गो है, वो क्षमा है, वो फॉरगिवनेस है।
हम्म,
इसलिए हमारे अपने धर्मशास्त्र क्या कहते हैं? हमारे धर्मशास्त्र ये कहते हैं, जब आप एक क्लासिक है astrology का, एक क्लासिक है फलदीपिका, आप जब फलदीपिका पढ़ोगे तो फलदीपिका में एक बहुत अच्छी टेक्निक जो है वो मेंशन की है। वो टेक्निक ये है कि जब भी आपने किसी घर का विचार करना है, किसी भी घर का विचार करना है, तो आप उस घर को लगन बना लीजिए और उसका लगन बना के उसका विचार कीजिए। तो अब मान लो मैंने TWELFTH HOUSE को लगन बना लिया, या मान लीजिए मैंने नवम भाव को लगन बना लिया। नवम भाव, नाइन्थ हाउस, नाइन्थ हाउस को मैं क्या कहता हूं? नाइन्थ हाउस मेरे लक का है, मेरे भाग्य का है, और किस चीज का है? सिर्फ भाग्य का है, धर्म का नहीं है,
गुरु हाँ धर्म का है।
धर्म रिलीजन।
धर्म है।
हम्म,
अब मैं यदि आपसे पूछूं कि भाग्य, अगर भाग्य भाव या नाइन्थ हाउस धर्म का भाव है, तो धर्म का वास कौन से घर में होगा?
नाइन्थ में ही हो।
फिर क्वेश्चन पूछ रहा हूं मैं, बड़ा ध्यान से आंसर करना। मैं कह रहा हूं अगर धर्म भाव नाइन्थ हाउस है, अगर धर्म भाव नाइन्थ हाउस है तो धर्म का वास कौन से घर में होगा?
अगर लगन बना लिया तो फर्स्ट हाउस में आ गया। फल
बारहवें घर में नहीं होगा। जब मेरा वास, मेरे स्वयं का वास, मेरे फर्स्ट हाउस का वास जब चौथा घर है, तो धर्म का वास कौन सा घर है?
वास। हम्म, बारह बारहवां घर।
बारहवां घर है। इसलिए बारहवां घर मुक्ति का जानते हो क्यों कहते हैं? वो ईश्वर का हृदय है, और ईश्वर के हृदय में सबसे पहली चीज क्या वास करती है? क्षमा वास करती है।
हम्म,
इसलिए जहां क्षमा होगी वहां धर्म वास करेगा। इसलिए आपको यदि कोई ये कहे ना कि मेरा भाग्य बहुत मजबूत है, उसका भाग्य भले मजबूत रहने दीजिए, अगर उसका बारहवां घर सही नहीं है ना, अब वो व्यक्ति अपने भाग्य का सुख कदापि नहीं ले सके, क्योंकि चौथा घर सुख का है, सुख की अनुभूति। हम पढ़ते हैं ना, ज्योतिष में पढ़ते हैं, फोर्थ हाउस क्या है?
फोर्थ हाउस सुख
सुख है। तो फलदीपिका क्या कह रही है? फलदीपिका कह रही है आपने जिस घर का विचार करना है उस घर को लगन बना लो और वहां से चीजों का विचार करो। इसलिए धर्म का, धर्म का वास कहां है? धर्म का वास बारहवें घर में है।
बारहवें घर।
इसलिए जिस व्यक्ति के अंदर क्षमा नहीं है ना, जिस व्यक्ति में फॉरगिवनेस नहीं है, उस व्यक्ति का नाइन्थ हाउस में एग्जॉल्टेड प्लेनेट बैठ जाए, उस व्यक्ति का नाइन्थ लॉर्ड एग्जॉल्टेड हो जाए, उसको कभी धर्म का सुख नहीं मिलेगा।
उसको कभी ईश्वर के सुख की, क्योंकि नाइन्थ हाउस सिर्फ धर्म का सुख नहीं है, ईश्वर के होने का भी सुख है कि मैं ये कह सकूं कि हाँ मेरे जीवन में ईश्वर वास करता है। क्यों करता है? क्योंकि मेरे अंदर यदि कहीं से भी फॉरगिवनेस है, यदि वो क्षमा भाव है, तो मैं ये कह सकूंगा कि हाँ ईश्वर के का हृदय हाँ, मेरे लिए बना है। इसलिए वो बारहवां घर है, इसलिए वो मुक्ति है। इसलिए अगर कोई ये कहे, ये ज्योतिष कह रहा है, मैं नहीं कह रहा हूं भाई, मेरा ज्ञान नहीं है, कि अगर हम बारहवें घर को मुक्ति कह रहे हैं तो मुक्ति का अर्थ ईश्वर का हृदय है, कि जिस व्यक्ति को ईश्वर के हृदय में स्थान मिल गया वो मुक्त हो गया, इसका अर्थ ही है, इसलिए वो मुक्ति भाव। समझ रहे हो बात को? तो बारहवां घर जो है वो अष्टम भाव में बैठ के क्या कह रहा है कि भाई अगर तुम्हारा बारहवें घर का स्वामी अष्टम में बैठा है और तुम नहीं चाहते कि तुम्हारी लॉन्जिविटी सफर करे, तुम नहीं चाहते तुम्हें कष्ट हो, तुम नहीं चाहते कि तुम्हारी अपनी बुराइयां तुम्हारे अपनी मूर्खता का कारण बने, अपना निजी दोष बने, अपना पर्सनल फॉल्ट बने, तो तुम अपने अंदर त्याग और समर्पण ले आओ। एक बहुत अच्छी चीज मैं पढ़ रहा था, बहुत बहुत अच्छा एक कोट था, कहीं आ गया मेरे सामने एकदम से, तो जब भी मेरे को कोई कोट आता है ना ऐसा सामने एकदम से, मैं लिख लेता हूं उसको। तो उसमें आया कि last night I was crying, last night I was crying and I said to God, God I am done. Suddenly God replied, great, now I can begin.
एक चीज़
आदमी रो रहा है, रो के बोल रहा है कि भगवान पिछली रात, मतलब व्यक्ति कह रहा है, जिन लोगों को नहीं समझ में आ रहा मैं हिंदी में दे देता हूं, कि पिछली रात मैं रो रहा था और रो के मैंने भगवान से कहा कि भगवान हो गया मेरा तो। भगवान मुस्कुराए और मुझसे कहा बहुत अच्छी बात है, अब मेरी बारी। ये बारहवां घर है। जब आपका हो जाए ना, जब आपका हो जाए और आप कह दो मेरा हो गया, वो बारहवां घर है। वहां बारहवां घर जागृत हो गया, क्योंकि वहां आपने छोड़ दिया। यही समर्पण है, और कुछ समर्पण नहीं है। क्योंकि अब तक आप ट्राई कर रहे थे ना, अब वो ट्राई करेगा, वो जो ट्राई करेगा वो श्रेष्ठ होगा, वो श्रेष्ठ होगा। अब यही बारहवें घर का लॉर्ड, यही बारहवें घर का स्वामी जब नवम भाव में वास करता है, जब नाइन्थ हाउस में वास करता है, तो आमतौर पर एक मटीरियलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से एक भौतिक पॉइंट ऑफ व्यू से हम क्या कहते हैं कि भाई तुम्हारा बारहवें घर का स्वामी कहाँ है? नाइन्थ में है, तो तुम्हारा भाग्य, भाग्य है ना नाइन्थ हाउस, और नाइन्थ हाउस में कौन बैठ गया?
नाइन्थ हाउस में।
ट्वेल्थ लॉर्ड बैठ गया। तो ऐसे व्यक्ति को हम जानते हो क्या कहते हैं, यार तुम्हारा भाग्य तब जागृत होगा जब तुम विदेश जाओगे,
हम्म,
तुम्हारा भाग्य तब जागृत होगा जब तुम विदेश जाओगे। इसका अर्थ यह है कि अगर तुम्हारे पास कोई कुंडली दिखाने आ गया और जिसका ट्वेल्थ लॉर्ड नाइन्थ में बैठ गया, तो तुम उसको यह कहोगे कि तुम्हारा भाग्य तभी जागृत होगा जब तुम विदेश जाओगे। अब बेचारा कोई रिक्शा पुलर है, तो देश काल पात्र करके ही तो उसको वो दोगे। अब कोई व्यक्ति अगर नहीं इतना सामर्थ्य रखता कि वो बाहर जा सके या कहीं और जा सके, तो क्या उसके जीवन में भाग्य कार्य नहीं करेगा?
हाँ।
बिल्कुल करेगा।
बिल्कुल करेगा।
इसलिए नाइन्थ हाउस को सिर्फ भाग्य का कहकर आप उसके डोमेन को बहुत छोटा कर दे रहे हो। नाइन्थ हाउस सिर्फ भाग्य का नहीं है, नाइन्थ हाउस ईश्वर के होने की अनुभूति है, इसलिए उसको धर्म का भाव कहा है, इसलिए उसको गॉड ग्रेस भी कहा है। Ninth house is God grace.
God grace.
ये गॉड ग्रेस आपके अंदर कैसे आई? ये गॉड ग्रेस आपके अंदर कैसे आई? ये गॉड ग्रेस आपके अंदर त्याग और समर्पण से आई। और मैं हमेशा बोलता हूं, जिसका ट्वेल्थ लॉर्ड नाइन्थ हाउस में हो ना, और अचानक से उसके अंदर एक ऐसी भावना जागृत हो जाए कि यार जो जीवन है ना वो देने के लिए बना है, I have to give something.
हम्म,
और ये बातें आपको किसी से मिली है, किसी के आने के बाद आपके जीवन में वो भाव आया है। ये ट्वेल्थ लॉर्ड जब नाइन्थ में है और किसी व्यक्ति के आने के बाद आपके जीवन में यदि वो भाव आया, तो वो व्यक्ति ही आपका गुरु है।
हम्म,
क्योंकि ट्वेल्थ लॉर्ड का नाइन्थ हाउस में होना यह बताता है कि आपका गुरु, आपका गुरु जब आपको मिलेगा तो वो आपको मुक्ति के मार्ग पे लेकर जाएगा, वो आपको बांधेगा नहीं। अब यहां पर वो गुरु आपका बच्चा भी हो सकता है, वो आपका पिता भी हो सकता है, वो आपका पार्टनर भी हो सकता है। अब बहुत से लोग ये हो सकते हैं जो ये कह सकते हैं कि मेरे केस में तो ये के ये चीज बन रही है, क्योंकि मेरे को ना एक केस याद आया, मेरे को एक केस याद आया, बहुत अच्छा केस बताता हूं मैं तुम्हें, तुम्हें कुछ एक बहुत अच्छी लर्निंग देगा वो जीवन में। मेरे पास एक केस आया जहां पे एक फीमेल ने ना बड़ा पीड़ादायक अपनी स्थिति रखी, बहुत पीड़ादायक स्थिति रखी। वो स्थिति क्या थी कि हस्बैंड जो है वो हर तरीके से कैरेक्टरलेस है, हर तरीके से कैरेक्टरलेस है, सब चीजें कर रहा है वो, सारी अनैतिकताएं कर रहा है वो जो हो सकती है, और वो फीमेल फिर भी उसके साथ में बनी हुई है।
वो फीमेल फिर भी उसके साथ में बनी हुई है, वो कष्ट में है, सब कुछ है, सारी चीजें हैं उसके साथ में जीवन में। अब मैं तुमसे एक सवाल करता हूं, तुम मुझे उसका जवाब देना। यहां तुम्हें अगर तुमने इसका जवाब सही दिया ना तो तुम्हें बारहवें घर का जो है वो बारहवें घर की जो समझ है ना, समझो तुम्हारी थोड़ी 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 सही हो गई। अब तुम बताओ कि वो व्यक्ति जो ऐसा कर रहा है वो उसके लिए सही है या गलत है? ये जो हो रहा है उस व्यक्ति के द्वारा, ये उसके जीवन में सही हो रहा है गलत हो रहा है?
सही हो रहा है, मुक्ति मिलेगी उसको लेट को,
सही हो रहा है। एक्सट्रीम पे जा रही हैं चीजें एक एक तरफ, और एक तरफ वो लेट गो में भी है।
वो व्यक्ति जो है ना, वो जो व्यक्ति है जो उसके साथ में ऐसा कर रहा है ना, उसको पीड़ा देकर, उसको पीड़ा देकर,
हम्म। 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 मुक्त कर रहा है।
मुक्ति मिलेगी।
उसके पेशेंस को डेवलप करके, उसके अंदर एक सेक्रीफाइस का एक एटीट्यूड जागृत करके, उसके बारहवें घर को जागृत करके वही व्यक्ति इसकी मुक्ति का कारण बनेगा।
हम्म। वो कारण
लेकिन ये बात इसको तब समझ आएगी जब ये मुक्ति के नजदीक हो।
नजदीक होगा।
अभी इसको क्या लगेगा, अरे यार मेरा हस्बैंड ऐसा कर रहा है, मेरा हस्बैंड वैसा कर रहा है, मेरे हस्बैंड ने ये कर दिया, उसने मेरी लाइफ हेल कर दी, ये कर दी, वो कर दी, ये कर दी, वो कर दी। That is twelfth house. अगर कभी बारहवां घर तुम्हारे जीवन में जागृत हो और आपको कोई पीड़ा दे, तो पीड़ा देने वाले व्यक्ति को नमस्कार अवश्य करना। ये वो धोबी है जो बिना पैसे लिए तुम्हारे मैल को धो रहा है, पैसे भी नहीं ले रहा तुमसे।
मैं को दे रहा <laughs> बिल्कुल।
<laughs> सबसे बड़ी बात, बाकी जगह तो तुमसे चार्ज कर लिया जाएगा कपड़ों का, ये दस रुपए जोड़ी है, बीस रुपए जोड़ी है, यहाँ तो तुमसे कोई चार्ज भी नहीं कर रहा है।
हम्म।
समझ रहे हो आप बात को? That is the beauty of twelfth. तुम बात कर रहे थे उस दिन, तुम्हारा ट्वेल्थ लॉर्ड टेंथ हाउस में था, तो ट्वेल्थ लॉर्ड जब टेंथ हाउस में होता है तो हम आदमी को क्या कहते हैं? जब ट्वेल्थ लॉर्ड बारहवें घर का स्वामी टेंथ हाउस में हो तो उसको क्या कहते हैं? भैया एमएनसी में काम करो, फॉरेन कंपनी में काम करो, विदेश में काम करो। अब सामने वाला पूछेगा जी नहीं करेंगे तो क्या होगा? भाई काम को बदलते रहोगे, बदलते रहोगे। आज तुम टीचर हो, कल तुम पुलिसमैन बन जाओगे, फिर किसी दिन तुम बिल्डर बन जाओगे, तो तुम्हें अपने कामों को बदलना पड़ेगा। कब? जब ट्वेल्थ लॉर्ड टेंथ हाउस में हो।
टेंथ हाउस में
लेकिन हर आदमी तो नहीं बदलेगा ना, हर आदमी तो नहीं बदलेगा।
निष्काम।
ट्वेल्थ लॉर्ड जब टेंथ हाउस में होता है तो वो आध्यात्मिक दृष्टि से आपको एक निष्काम कर्म योगी के रूप में कर्म करने के लिए कहता है।
क्योंकि बारहवें घर का अटैचमेंट से कोई लेना देना नहीं है। ग्यारहवें घर का स्वामी जब टेंथ हाउस में हो, एकादश भाव का ग्यारहवें घर का स्वामी जब टेंथ हाउस में हो, तब आप अपनी डिजायर्स पूरी करोगे अपने कर्म के अंदर। मेरी डिजायर है कि मुझे बहुत बड़ा बनना है, इलेवेंथ लॉर्ड टेंथ में है, जमता है, जमता है, ईश्वर ने दिया है, कुछ सोच के दिया होगा, ऐसे नहीं दिया। लेकिन ट्वेल्थ लॉर्ड टेंथ वाला कहे मुझे बहुत बड़ा बनना है, मूर्खता कर रहे हो। तुम्हें जो कर्म मिला है वो प्राप्ति करने के लिए नहीं मिला, वो कर्मों के द्वारा मुक्त होने के लिए मिला है। इसलिए जब तक वो निष्काम भाव से कर्म करने की चेतना तुम्हारे अंदर जागृत नहीं होगी, तब तक तुम अपने कर्म को श्रेष्ठ रूप में नहीं कर पाओगे। ये ज्योतिष है भैया, ये सिर्फ यहां तक नहीं चलता कि किसी को एमएनसी कह दिया तो तुम ट्वेल्थ लॉर्ड टेंथ में है, एमएनसी में बहुत बढ़िया काम होगा, वो आदमी खुश है, वो एक इल्यूजन में चला गया, मैं एमएनसी में चला गया, वहां मौज आ गई, इतना बढ़िया पैकेज हो गया, ये हो गया। उसको समझा तो दो ट्वेल्थ लॉर्ड इन टेंथ का अर्थ क्या है। इसका अर्थ ये है तुम एमएनसी के सीईओ बन जाओ, तुम एक कंपनी खड़ी कर दो, तुम इस दुनिया के सबसे बड़े मिलियनेयर बिलियनेयर बन जाओ, प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कर्म तुम्हारा निष्काम भाव का ही रहेगा और वही होना है। अगर नहीं हुआ तो यही कर्म तुम्हारा ट्वेल्थ हाउस से तुम्हारा बंधन बन जाएगा, मुक्ति नहीं बनेगा, फिर ये बंधन हो जाएगा तुम्हारे, मुक्त नहीं हो पाओ। और ट्वेल्थ लॉर्ड जब इलेवेंथ हाउस में आए तो ये बहुत बढ़िया कॉम्बिनेशन है। ट्वेल्थ लॉर्ड बारहवें घर का स्वामी जब इलेवेंथ हाउस में आए तो क्या होता है जानते हो? इसकी भौतिकता भी और इसकी आध्यात्मिकता भी दोनों बहुत अलग है। इसका भौतिक रूप भी बहुत श्रेष्ठ है और आध्यात्मिक रूप भी बहुत श्रेष्ठ है। जब बारहवें घर का स्वामी ग्यारहवें में आए तो जानते हो होता क्या है? ऐसे व्यक्ति की इच्छा उसी क्षण पूर्ण हो जाती है जब वो उस इच्छा का त्याग कर देता है। अगर किसी का ट्वेल्थ लॉर्ड इलेवेंथ में है और वो चाहता है मेरी ये इच्छा पूरी हो जाए, तो इच्छा आ गई, प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इच्छा आ गई, अब इच्छा का त्याग कर दो, बोल दो ठीक है आ गई, कोई बात नहीं, होगी पूरी, ठीक है, नहीं होगी तो ठीक है, चलो जाने दो। इसलिए बारहवें घर का स्वामी जब ग्यारहवें में बैठे, आदमी अपने डिजायर्स को लेकर उस दिन तक दुखी रहता, उस दिन तक भागता रहता है जब तक वो उसको त्याग नहीं देता। और जिस दिन थक कर त्याग देता है ना कि भाई आज हो गया बहुत, आज हो गया बहुत, जिस दिन वो इसको त्यागता है अगले कुछ दिनों में वो इच्छा पूर्ण हो जाती है। ये ट्वेल्थ लॉर्ड इन इलेवेंथ है।
और आप क्या कहोगे मटेरियलिस्टिक दृष्टि से? फॉरेन कंट्रीज से गेन होंगे, विदेश से आपको लाभ होगा, विदेश की वस्तुओं से आपको लाभ होगा, यही सब चीजें बोलोगे ना आप ट्वेल्थ लॉर्ड इन इलेवेंथ में।
हम्म।
लेकिन आध्यात्मिक दृष्टि से आप इसको क्या कहोगे कि आपके जीवन में वही लोग आपके मित्र या सखा बन पाएंगे जो व्यक्ति अध्यात्म से जुड़े होंगे, अन्यथा हर मित्र आपका आपसे अलग हो जाएगा, आज नहीं तो कल।
हम्म।
ऐसे व्यक्ति के मित्र लॉन्ग टर्म नहीं रहते। Twelfth lord in eleventh house के लॉन्ग टर्म मित्र नहीं रहते, या उसको मित्रों से हानि हो जाएगी। लेकिन कौन से मित्र हैं जो इसके श्रेष्ठ रहेंगे, जो इसको जीवन में हमेशा सही मार्ग देंगे? वो जो अध्यात्म से जुड़े हैं।
हम्म।
इसलिए यदि आपका ट्वेल्थ लॉर्ड इलेवेंथ हाउस में है, you need to seek company of spiritual people.
स्पिरिचुअल
अगर आप गलती से उन लोगों के बीच में कहीं फंसे हुए हो ना, अगर आप गलती से ट्वेल्थ लॉर्ड इलेवेंथ में है और उन यारों दोस्तों के बीच में फंसे हुए हो जो दिन रात आपको आपके पैकेज का स्मरण कराते हैं कि तेरा पैकेज 20 लाख का है, कब 30 का होगा, कब 40 का होगा, तो यकीन मानना कि ये दोस्त नहीं है, ये दोस्त के रूप में आपके जीवन की वो बेड़ियां हैं जिनको आप मजबूत किए जा रहे हो, किए जा रहे हो, और जितना आप इनको मजबूत कर रहे हो, इनको तोड़ने में उतना ही सामर्थ्य आपका खत्म हो जाएगा। इसलिए ट्वेल्थ लॉर्ड इलेवेंथ हाउस में यह कहता है कि आपको मित्र के रूप में सत्संगति करनी है। हम पढ़ते हैं ना सत्संग, तो what is satsang? Satsang means good company. तो when you have twelfth lord in eleventh house and you really want to accomplish something, आप जीवन में वास्तव में कुछ करना चाहते हो ना, अचीव करना चाहते हो या कुछ रियलाइजेशन करना चाहते हो, ग्यारहवां घर रियलाइजेशन है। ग्यारहवां घर जो है वो रियलाइजेशन का है कि मुझे रियलाइज हो रहा है या नहीं हो रहा, दैट इज इलेवेंथ हाउस। अब आप, मैं किसी को कहूं, मैं मलव को कहूं, मलव तुम्हारी वो गलती थी। अब मलव अगर अपनी गलती रियलाइज करेगा, वो रियलाइज पता कब करेगा? जब इसके ग्यारहवां घर ठीक होगा। अगर इसका ग्यारहवां घर ठीक है, ये सब कुछ करेगा लेकिन अपनी गलती नहीं मानेगा। इसलिए ग्यारहवें घर का यहां महत्व बहुत अच्छा है कि वो रियलाइज है। मैं, मैं रियलाइज कर रहा हूं कि मैंने ये किया, अरे किया तो बोलो ना भाई किया।
हम्म।
वो रियलाइजेशन, क्योंकि जब तक रियलाइजेशन नहीं होगा, जब तक ग्यारहवें घर का द्वार खोल के आगे नहीं जाओगे तो बारहवें घर तक पहुंचोगे कैसे? तुम कह तो रहे हो बारहवां घर मुक्ति है, लेकिन ग्यारहवां घर रियलाइजेशन भी तो है।
हम्म।
तो पहले उसको तो पार करो। तो ग्यारहवां घर, बारहवें घर में जब ग्यारहवां घर होगा, बारहवें का स्वामी जब ग्यारहवें में होगा और आपको कोई आध्यात्मिक सत्संगति मिलेगी, कुछ आध्यात्मिक मित्र आपको प्राप्त होंगे ना जीवन में, वो आपको रियलाइज कराएंगे, जीवन की इंपॉर्टेंस आपको रियलाइज कराएंगे।
ग्यारहवां होगा।
और जिस दिन आप एक भी ऐसे व्यक्ति के साथ होगे ना, आपको सार समझ में आएगा जीवन का, आप प्रफुल्लित होगे, आप बंधोगे नहीं। वरना जिसका ट्वेल्थ लॉर्ड इलेवेंथ में बैठ जाए ना, वो यारों दोस्तों के बीच में होकर भी अकेला होता है। जाएगा उनके साथ में, पार्टी भी करेगा, फन भी करेगा, एंजॉय भी करेगा, सब कुछ करेगा, लेकिन उनके साथ रस नहीं ले पाएगा।
हम्म।
कहने को उसका दोस्त होंगे, अरे आज दोस्त है, पार्टी हो रही है, चल पार्टी करते हैं, चल पैग लगाते हैं, जाएगा उनके साथ में, जाएगा, लेकिन जाकर भी खाली रहेगा, सारे काम करेगा, फिर भी अगले दिन आके उससे पूछो क्या किया, अरे बड़ा एंजॉय किया है यार, बहुत एंजॉय किया, जबकि अंदर से पता एंजॉय कुछ नहीं हुआ। लेकिन जिस दिन एक सही व्यक्ति के साथ भी एंजॉय करने को मिल गया ना बारहवें घर के, तो उस दिन उसको समझ में आएगा मित्रता होती क्या है, तो उसको ग्यारहवें घर का एक सार समझ आएगा, ग्यारहवां घर है क्या, क्यों उसको संगति का भाव कहा है, फ्रेंडशिप क्यों कहा है ग्यारहवें घर को, जानते हो ग्यारहवां घर फ्रेंडशिप क्यों है, क्यों है? क्योंकि आपकी संगत पर आपकी मुक्ति निर्भर करती है। अगर संगत खराब हो गई ना तो जीवन में कभी मुक्त नहीं हो पाओगे। इसलिए जिस किसी के संग हो ना, वो आपके अंदर क्या डाल रहा है इस पर विचार कर लेना एक बार, बहुत जरूरी है। बारहवें घर का स्वामी दूसरे घर में हो गया तो, बारहवें घर का स्वामी यदि दूसरे घर में चला गया तो क्या कहोगे, क्या कहोगे कि पैसा जो है, पैसा कैसे आएगा? इन्वेस्टमेंट के द्वारा आएगा, फॉरेन से आएगा, हॉस्पिटल से आएगा, अननोन सोर्सेस से आएगा, और किससे आएगा? क्या कहते हैं हम बारहवें घर को भौतिक सेंस में? हिडन टैलेंट, वो प्रतिभा जो मेरे अंदर कहीं छुपी है, वो बारहवां घर वहां से आएगा, योग करने से आएगा। तो ये चीजें तो हम कह देंगे, बारहवें घर का स्वामी भाई तुम्हारा दूसरे घर में है, तुम्हें योग कर सकते हो, तुम फॉरेन जा सकते हो, तुम हॉस्पिटल में कार्य कर सकते हो, तुम किसी विदेशी कंपनी में कार्य कर सकते हो, तुम्हें पैसे बनाने में मदद मिलेगी। बारहवें घर का स्वामी दूसरे में बैठा। लेकिन आध्यात्मिक दृष्टि से आप क्या कहोगे? एक्युमुलेशन ऑफ वेल्थ किसको कहते हैं?
सेकंड हाउस को कहते हैं। Accumulation of wealth second house को कहते हैं। सेकंड हाउस सिर्फ एक्यूमुलेशन ऑफ वेल्थ है या एक्यूमुलेशन ऑफ एवरीथिंग जो हम इकट्ठा करते हैं?
कुछ भी, कुछ भी।
जो भी हम इकट्ठा करते हैं वो सेकंड हाउस है ना।
हम्म।
अब सेकंड हाउस में क्या आ गया? ट्वेल्थ हाउस आ गया।
ट्वेल्थ हाउस आ गया।
ट्वेल्थ लॉर्ड कहाँ चला गया? सेकंड में चला गया। अब ये आपको क्या कह रहा है? ये आपको ये कह रहा है क्या कि भैया जो कुछ भी इकट्ठा किया है, तुम कहो महाराज बहुत कुछ इकट्ठा कर लिया, ये तो पांच करोड़ इकट्ठे हो गए, छह करोड़ इकट्ठे हो गए, दस करोड़ इकट्ठे हो गए, उसकी तरह हो गए जो मुझे कह रहा था मैं इतने करोड़ के चेक पे साइन करता हूं, उतने इकट्ठे हो गए। लेकिन अगर बारहवें घर का स्वामी दूसरे घर में आ गया तो यू ओन्स नथिंग, आपका मालिकाना हक किसी चीज पर नहीं है।
नहीं है।
आध्यात्मिक सेंस में, भौतिक सेंस में you could be a millionaire, billionaire, आप कुछ भी हो सकते हो। ऐसा नहीं है ट्वेल्थ लॉर्ड सेकंड में आप ये कह दो कि अरे यार ये आदमी के पास तो पैसा नहीं होगा। अरे होगा, होगा, that could be a billionaire, पता नहीं कितना बड़ा पैसे वाला आदमी हो, you never know, right, but you owns nothing. इसका आध्यात्मिक दृष्टिकोण ये है, तुम्हारा अधिकार किसी चीज पे है नहीं। तुम कह रहे हो वहां मेरा अधिकार है, दैट मनी या कुछ भी जो तुमने इकट्ठा किया है, अगर तुम्हें मुक्ति चाहिए, if you want liberation, you want to get free, आपको सब इकट्ठा किया हुआ छोड़ना पड़ेगा। आपको सब इकट्ठा किया छोड़ना पड़ेगा।
छोड़ना पड़ेगा।
You have to let go everything which you have accumulated. कभी देखा है, कभी कभी देखा है आ, इस बात को? एक बात बताओ, हम दुनिया में जो न्यूज सुनते हैं कि आज उस आदमी ने अपनी इतनी दौलत जो है वो सारी चैरिटी को दे दी, वो छोटे मोटे पैसे वालों की सुनते हैं या जिनके पास अथाह पैसा होता है उनकी सुनते हैं?
जिनके पास बहुत होता है।
जिनके पास आता
जिनके पास अथाह होता है उनकी सुनते हैं ना,
मोस्ट ऑफ द उनकी सुनते हैं।
मोस्ट ऑफ द टाइम उनकी सुनते हैं। अब उनकी कुंडली जाना, उनकी कुंडली खोलना और उसमें देखना कि ऐसा क्या है, ऐसा क्या है जो इतनी दौलत कमा कर वो फाइनली उसको छोड़ देते हैं। यहां आपको ट्वेल्थ हाउस समझ में आएगा कि ट्वेल्थ हाउस है क्या। असल में जब आपकी ज्योतिषीय दृष्टि गहराएगी ना, जब आपको ज्योतिष की समझ होगी, मुझे नहीं है, लेकिन आपको अगर होगी तो आपको बारहवें घर की जो सूक्ष्मता है ना, उसका अर्थ पता चलेगा कि जिस बारहवें घर को आप लॉस कहते हो, जिस बारहवें घर को हम आ, कहते हैं कि ये मेरा एक्सपेंडिचर है या मेरा लॉस है, वो बारहवां घर एक्सपेंडिचर या लॉस नहीं है, वो बारहवां घर गेन है, लेकिन वो गेन है जो आपके लिए बना है। कौन आप? ये आप नहीं जो बाहर आप है वो आप नहीं, जो अंदर आप है उसके लिए बना है, वो बारहवां घर है। फलदीपिका ने कुछ सोच के कहा होगा ना, हर घर को लगन बना लो, फिर देखो, फिर देखो वो घर कैसा दिखता है। हर घर को लगन बना लो, चौथे घर को देखना, चौथे घर को लगन बना लो, पांचवें घर को देखना, पांचवें घर को लगन बना लो। ट्वेल्थ लॉर्ड किसी का तीसरे घर में बैठेगा, बहुत मुश्किल होता है ऐसे आदमी के लिए जिसका ट्वेल्थ लॉर्ड तीसरे घर में हो, बड़ा मुश्किल होता है इस आदमी के लिए। क्यों? क्योंकि ये आदमी जिस भी चीज के प्रति आकर्षित होता है, जिस भी चीज के प्रति आकर्षित होता है, अगर इसके पास में पैसा हो तो इमीडिएटली उसको खरीदने का प्रयास करता है। ट्वेल्थ लॉर्ड किसी का थर्ड हाउस में है, तो थर्ड हाउस किस चीज का? मेंटल इंक्लिनेशन का। हम अंग्रेजी में इसको एक और बात भी बोलते हैं थर्ड हाउस को, third house is your temptation. आप किस चीज को देख के टेम्प्ट होते हो? अचानक से टेम्प्ट होता है ना आदमी, अरे यार बड़ा अच्छा, जैसे मैं कोई खाने की चीज देखूं, मैं टेम्प्ट हो गया देख के, अरे वाह यार बहुत बढ़िया चीज लग रही है।
हम्म, ठीक है।
तो ट्वेल्थ लॉर्ड जब थर्ड हाउस में होता है तो व्यक्ति किसी भी चीज को देख के ना टेम्प्ट होता है। तो मान लो मैं अपना मोबाइल जो है वो इंस्टा पे अगर स्क्रॉल कर रहा हूं, रील्स को स्क्रॉल कर रहा हूं, अब स्क्रॉल करते करते अचानक से किसी मोबाइल पर मेरी नजर पड़ी, ट्वेल्थ लॉर्ड मेरा थर्ड हाउस में है, तो उसने मुझे टेम्प्ट किया। टेम्प्ट करते ही सबसे पहले मेरा मन करेगा इसको खरीद लूं, अगर मेरे पास पैसे होंगे मैं खरीद लूंगा। तो आदमी आदमी जो है ना अट्रैक्शन पर बहुत जाता है। Twelfth lord in third house हर वो चीज खरीदने का प्रयास करता है जो उसको अट्रैक्ट करती है। अब अट्रैक्शन उसका अपना डोमेन है, वो किस चीज को लेकर अट्रैक्ट होता है, तो he want to spend money on that attraction, right. ये हो गया ट्वेल्थ लॉर्ड इन थर्ड का एक भौतिक, लेकिन आध्यात्मिक दृष्टिकोण से ट्वेल्थ लॉर्ड थर्ड में क्या कहता है? आध्यात्मिक दृष्टि से ट्वेल्थ लॉर्ड थर्ड हाउस में यह कहता है कि जिस दिन जिस चीज ने आपको आकर्षित किया वो चीज आपके पास आ रही है, आ रही है, सामने आ गई, किसी ने हाथ में दे दिया और आपके अंदर हिम्मत आ जाए ये कहने की कि मुझे नहीं चाहिए, इसको ले जाओ, तो मन से आ जाए कि नहीं चाहिए भाई ले जाओ, उस दिन आप अपना इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट कर सकते हो। <laughs> इंडिया का इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट नहीं कर सकते, अपना इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट कर सकते हो कि भाई आज मेरा इंडिपेंडेंस डे है, आज मैं पार्टी करूं। क्यों? आज मेरे अंदर आकर्षण खत्म हो गया। Twelfth lord in third house says the day you will end everything which attracts you, हर उस चीज का अंत कर दिया आपने जो आपको आकर्षित कर रही थी, वो दिन आपके जीवन का सर्वश्रेष्ठ दिन होगा। इसलिए कई लोग ना उदासी में ये बोलते हैं अब मेरे को कोई चीज आकर्षित नहीं करती। अरे बेवकूफ, तेरे लिए खुशी की बात है ये,
हम्म।
तेरे लिए खुशी की बात है कि तेरे को आकर्षित नहीं करती। जिनको आकर्षित करती है उनसे पूछ के देख, तू कम से कम इस बात को सोच विचार के साथ तो कह रहा है। जिसको नहीं मिल रही वो तो रो रहा है इस चीज के लिए। तो अपनी कंडीशन में और उसकी कंडीशन में फर्क देख कैसा है, तब समझ में आएगा ट्वेल्थ लॉर्ड इन थर्ड कर क्या रहा है। Third house is temptation, what tempts you, क्या टेम्प्ट क्या करेगा आपको, वो थर्ड हाउस है। तो आध्यात्मिक सेंस में आप इसको ऐसे ले सकते हो, भौतिक सेंस में वही रहेगा कि ट्वेल्थ लॉर्ड जो है थर्ड में बैठा है, this person will spend on his or her hobbies. इसका मन करेगा मैं ये सीख लूं, वो उस पर खर्च कर देगा। इसका मन करेगा आज गिटार सीखूं, चल भाई गिटार पे खर्च देते हैं। इसका मन है आज मैं ये वाला कोर्स कर लूं, मैं ये कोर्स पे खर्च देते हैं। आज चैट जीपीटी कर लूं, आज चैट जीपीटी पे खर्च देते हैं। That is twelfth lord in third house. When this twelfth lord goes to the fourth house, what is fourth house? Fourth house is manha. Manha, मन आह, क्या बोलते हैं? मन्हा बोलते हैं इसको।
हाँ, मन हाँ।
मन, हम मन बोलते हैं, दिस इज मन्हा। जब मन कहे आह, दैट इज मन्हा। <laughs> ऐसा नहीं है, वो तो मैं अपने आप से कह रहा हूं कि मना, बट मना कहते हैं, राइट? मीन्स मन, अंतर्मन। Twelfth lord in fourth house. Twelfth lord in fourth house की प्रिडिक्शन क्या होती है? जब तक विदेश नहीं जाओगे करियर सेटल नहीं होगा। ट्वेल्थ लॉर्ड फोर्थ में टेंथ को देख रहा है। जब तक विदेश नहीं जाओगे घर का सुख नहीं मिलेगा। क्यों भाई? अगर कोई विदेश नहीं गया तो क्या उसके जीवन में सुख लिखा ही नहीं है? ईश्वर इतना निर्दयी हो गया कि जो विदेश चला गया उसको सुख मिल गया और जो घर रह गया उसको सुख नहीं मिला। Twelfth lord in fourth house, why? This is absolutely wrong.
आप घर बैठे बैठे विदेश का सुख ले सकते हो। आप घर बैठे बैठे विदेश जैसी स्थिति बनाकर अपने कार्य क्षेत्र में तरक्की कर सकते हो। All you need is that समर्पण, all you need is that let go.
हम्म,
बारहवें घर का स्वामी चतुर्थ में बैठा है, क्या आपके अंदर किसी चीज को त्यागने की प्रवृत्ति है या नहीं है? आप कह दो मेरे में तो है। अचानक से आपका फोन गया जोमेटो पर, क्या कर रहे हो? खाने का मंगा रहा हूं। क्यों मंगा रहे हो? अरे ये खाने का मन नहीं कर रहा, बाहर का आज मन कर रहा है, बाहर का हो रहा है, वो खाऊंगा। जब आप एक खाने की इच्छा का त्याग नहीं कर पा रहे तो मन में विचारों का त्याग कैसे कर पाओगे?
कैसे कर
That is twelfth lord in fourth house. When you can and you are in a position to let go any thought, any thought. तुम्हारा यार ये मेरे को मिल जाए, अरे क्यों मिल जाए, ठीक है भाई मेरे को नहीं चाहिए, ले जाओ इसको।
हम्म,
द डे, जिस दिन आपकी स्थिति वैसी हो गई, जिस दिन आपकी मानसिक स्थिति ऐसी हो गई, उस दिन आपके साथ नहीं हो जाएगा। इसलिए बारहवां घर जब चौथे, बारहवें घर का स्वामी जब चौथे में हो ना, तो इस व्यक्ति के लिए सबसे बड़ी रेमेडी जानते हो क्या है? Silence is the best remedy. Silence is the best remedy.
is the best
एक कोट है कहीं पर, एक कोट लिखा हुआ है, रूमी का कोट है, बड़ा अच्छा है कि silence is the language of God. Silence is the language of God, rest all is poor translation.
language of God.
जो साइलेंस है वो परमात्मा की भाषा है, उसके अलावा सब कुछ जो है ना वो सिर्फ एक अनुवाद है, वो बेकार का अनुवाद है, मतलब कुछ नहीं है उसमें।
Hmm translations and manipulations.
Twelfth lord in fourth house वाले को समझना होगा, क्या वो साइलेंस समझता है? और साइलेंस से अर्थ क्या है? अब मैं कह दूं अरे मैं आज के बाद किसी से बात नहीं करूंगा, तुम कहो क्यों नहीं बात कर रहे, मैं मौन हूं। अरे भाई वो मौन वाले साइलेंस की बात नहीं कर रहा है, अंदर के साइलेंस की बात कर रहा है। बाहर से तो हो गए चुप, अंदर मन कर रहा है यार कल उसको पीटने जाना है, बहुत तंग किया था उसने, बहुत मेरे बारे में उल्टा सीधा बोला था, <laughs> लेकिन अंदर से
बिल्कुल।
लेकिन अंदर से विचारों का द्वंद्व चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है। समझ रहे हो? वो द्वंद्व जब तक शांत नहीं होगा, twelfth lord in fourth house वाले को ना विदेश में मुक्ति मिलेगी ना देश में मुक्ति मिलेगी।
हम्म,
समझ रहे हो बात को? That is twelfth lord in fourth. And why twelfth lord in fifth is so beautiful? Twelfth lord in fifth house, most beautiful placement. भाई मेरी है इसलिए नहीं कह रहा कि मेरा ट्वेल्थ लॉर्ड फिफ्थ में इसलिए नहीं कह रहा, भाई मेरे को तो पसंद है, भाई मेरा चार्ट तो मेरे को बहुत पसंद है और हर आदमी को अपना चार्ट बहुत पसंद होना चाहिए।
पुराने का
और आपको हर एक प्लेसमेंट के लिए भगवान को थैंक्स करो, हर एक प्लेसमेंट के लिए थैंक्स। आप जैसी प्लेसमेंट किसी की नहीं हो सकती। सबसे पहले ये चीज मान लो, you are unique, your placement is unique, your planets are unique. भाई कौन सी प्लेसमेंट यूनिक नहीं है? Twelfth lord in fifth house. अरे ये आदमी जब तक ज्ञान के संबंध में समर्पण का भाव नहीं रखेगा, देने का भाव नहीं रखेगा, तो इसकी खोपड़ी में कुछ भी नहीं जाएगा। इसका अर्थ यह है, अब किसी व्यक्ति को यह मत कह देना कि किसी का ट्वेल्थ लॉर्ड फिफ्थ में है तो उसके ज्ञान का नुकसान हो जाएगा या उसको ज्ञान से नुकसान होगा, उसको ज्ञान से लाभ ही होगा। क्योंकि ट्वेल्थ लॉर्ड जब फिफ्थ में बैठता है तो सातवीं दृष्टि से किसको देखता है? एकादश भाव को देखता है। लेकिन पहली शर्त यह होती है कि अपने ज्ञान को, अपने ज्ञान को
निष्काम भाव से देना शुरू करो, देना शुरू करो।
निष्काम भाव से देना शुरू करो। जिस दिन देना शुरू कर दोगे उस दिन आवश्यकता नहीं पड़ेगी किसी चीज की। समझ रहे हो बात को? अभी मेरे से ना किसी ने क्वेश्चन डाला था, आज तो मैंने वो डाला नहीं हुआ, मोती नहीं डाला हुआ। मोती डाल लेता हूं मैं कभी कभी, बीच बीच में मोती डाल लेता हूँ।
हाँ हाँ सॉरी।
तो किसी को मेरा चार्ट पता होगा, तो मैं पढ़ रहा था, कभी कभी पढ़ लेता हूँ भाई ठीक है, बीच बीच में कमेंट। तो मैंने कमेंट पढ़ा किसी का, उसने बोला सर आप सिंह लगन हो और सिंह लगन के होके आप मोती डालते हो। अब सिंह लगन का व्यक्ति अगर मोती डालेगा तो ऑब्वियसली क्वेश्चन उठेगा कि यार ये तो ट्वेल्थ लॉर्ड है, ट्वेल्थ लॉर्ड का जो जेमस्टोन है पहन के घूम रहा है। और एग्जैक्टली एक्चुअली मेरे को जब कभी मैं माइंड से डिस्टर्ब होता हूं या मतलब मुझे मेंटली कुछ पीस फील करना होता है कि यार मुझे पीस लेना है, तो मैं कभी भी मरकरी को एक्टिवेट नहीं करता, मैं मरकरी को जागृत नहीं करता, बिकॉज मरकरी मेरा इलेवेंथ लॉर्ड है, फिफ्थ में बैठा है। मुझे जागृत मून को करना होता है, मुझे ट्वेल्थ लॉर्ड को जागृत करना है, क्योंकि परेशानी लेट गो करने में है, परेशानी चीज को पाने में नहीं है। पा तो आदमी लेगा ही अगर इच्छा करेगा। अगर इलेवेंथ लॉर्ड फिफ्थ में बैठा है, इच्छा हुई, सामने देख रहा है इलेवेंथ हाउस को, तो पा तो जाएगा ही। लेकिन मुझे इलाज किस चीज का करना है? मुझे इलाज उस चीज का करना है जो मेरे लिए छोड़नी जरूरी है, पानी जरूरी का मेरे को वो नहीं है। जब कभी माइंड डिस्टरबेंस मोड में जाता है तो ऐसे में मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होती मोती धारण करने में।
अच्छा, मेरे साथ तो दिक्कतें बहुत होती है, मेरे ना प्रेमी बहुत हैं लोग। तो मैंने एक रील बनाई, मैंने उस रील में लिखा कि अगर कोई आदमी बहुत फिकल माइंडेड है तो मोती धारण कर ले। तो तुम में से ही कोई लेके आया था, रील के नीचे मैं कमेंट पढ़ा, बड़ा मजेदार कमेंट था, बड़ा अच्छा लगा। उसमें लिखा, this man should be arrested immediately, he is spreading wrong information. ऐसे ही कोई रत्न धारण नहीं कर सकते। वो अपना जो थोड़े मतलब भाई हम तो मूर्ख लोग हैं, लेकिन जो ज्ञानी जन होते हैं वो ज्ञानी जन अपना, उनके पास ज्ञान का बहुत बड़ा पिटारा है। ये फर्स्ट लॉर्ड है, ये फिफ्थ लॉर्ड है, ये नाइन्थ लॉर्ड है, वो इतनी सारी चीजों में फंसे पड़े हैं। ये ये एग्जॉल्टेड है, एग्जॉल्टेड का पहन लिया रत्न तो ये हो जाएगा, डेबिलिटेटेड का पहन लिया तो ये हो जाएगा। लेकिन मेरा अपना ये कहना है कि आप यदि अपने प्रयोजन से, आपका यदि प्रयोजन आपके मन मस्तिष्क में बहुत स्पष्ट है, तो आप उस रत्न को पहनिए, बिना किसी विचार के पहनिए। जरूरत क्या है? किसी ने कहा भाई मेरे को अष्टम भाव का रत्न बता दिया किसी ने, अरे किसी ने बताया अष्टम भाव का रत्न, आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। आपको अष्टम भाव की जागृति चाहिए, आप स्वयं से पूछिए, क्या आपको ज्योतिषीय अध्ययन करने में दिक्कत आ रही है, ज्योतिषीय अध्ययन करने में प्रॉब्लम हो रही है? आप डाल के देखिए, क्या पता अष्टम भाव का रत्न डालने के बाद आपके ज्योतिषीय अध्ययन में सूक्ष्मता आ जाए। लेकिन जब तक आप इसका विचार स्वयं से नहीं करेंगे तब तक आपको कौन बताएगा कि आपके लिए कौन सा रत्न श्रेष्ठ है कौन सा नहीं। आप घूमते रहोगे, आप कभी मुझसे पूछोगे, कभी किसी और से पूछोगे, कभी किसी और से पूछोगे। कोई कह देगा मेरा ग्रह उच्च का है, कोई कह देगा मेरा ग्रह नीच का है। इसलिए ज्योतिष का सबसे पहला नियम यह है कि अगर किसी चीज को आत्मसात करना है तो स्वयं से करके देखो, किसी से पूछ के नहीं। जरूरत क्या है? अरे तुम उन कहानियों पे क्यों यकीन करते हो भाई कि मैंने नीलम पहना, मैं घर से बाहर गया, मेरे चोट लग गई, मैं नीलम को अपने तकिए के नीचे रख के सोया, मेरे को बुरे बुरे सपने आ गए। अरे स्टोरीज बना दी यार, दुनिया भर की स्टोरीज बना दी, नीलम को लेकर बना दी, किसी और रत्न को लेकर बना दी। अरे पहन के देख लो ना नीलम, क्या होगा। तुम कह रहे हो कि यार नीलम पहनने से ना चोट लग जाती है, शनि ये कर देता। अरे अगर तुम्हारे चोट लगनी है तो नीलम पहनने से या ना पहनने से वो चोट लगनी बच जाएगी या लग जाएगी, ऐसा कुछ हो जाएगा नहीं। लेकिन रत्न क्या करता है, रत्न तुम्हारे अंदर उस कमी को पूर्ण कर देता है जिस कमी की जरूरत तुम्हारी बॉडी को। जब तुम्हें भूख लगती है तो खाने की तरफ स्वयं भागते हो ना, स्वयं बॉडी नहीं कहती खाने को चाहिए। तो अगर कोई बॉडी ने, अगर आपके शरीर ने किसी रत्न को धारण कर लिया ना, तो वो आपने धारण नहीं किया है वो रत्न, वो बॉडी की रिक्वायरमेंट थी इसलिए वो आ गया आपके ऊपर। अन्यथा एक घंटे से ऊपर किसी रत्न को अपनी उंगली में रख नहीं पाओगे, निकाल दोगे।
अगर बॉडी की रिक्वायरमेंट होगी तभी बॉडी एक्सेप्ट करेगी उस चीज को। इसलिए क्यों पूछते हो किसी से यार ये मेरे को सही सूट करेगा ये नहीं करेगा। मैंने बताया ना कि अगर तुम्हारे अंदर एक्सपेरिमेंट करने की इतनी क्षमता है तो बनवा लो ना, नौ रत्न, क्या दिक्कत है, देखो डाल डाल के। मैंने कभी कोई एक रत्न नहीं पहना, कभी बहुत पहले मैंने वो रूबी काफी टाइम पहने रखा, फिर मैंने कुछ टाइम एमरल्ड भी पहना, नीलम भी ट्राई किया, नीलम ट्राई किया तो एक दो ने तो बिल्कुल ही, अरे तुम तो सिंह लगन के हो, तुमने तो मारक पहन लिया। अरे मैं कहा भाई अभी तो जिंदा है <laughs> अभी तो जिंदा है, मारक पहन लिया। समझ रहे हैं बात को? तो ये जो एक वो बनाई हुई है ना, वो कहीं ना कहीं तोड़नी पड़ेगी, वो माइंडसेट तोड़ना पड़ेगा। अगर वो माइंडसेट नहीं तोड़ा ना तो आप डर के कभी ज्योतिष को ना छू नहीं पाओगे पास से। वो बाउंड्री बनी रहेगी अंदर, अरे ये तो मेरा एट्थ एट्थ वहां पे चला गया, मेरा लग्न लॉर्ड ट्वेल्थ के ट्वेल्थ में चला गया। अगर किसी का फिफ्थ लॉर्ड एट्थ में होगा या एट्थ लॉर्ड फिफ्थ में होगा, जिसका एट्थ लॉर्ड फिफ्थ में हो, Astrology तो दूसरी बात है, किसी का एट्थ लॉर्ड फिफ्थ में हो और वो कहे कि मुझे ज्ञान चाहिए और परमात्मा का ज्ञान चाहिए, वो ज्ञान चाहिए जो पूर्ण रूप से सत्य हो, जिसमें एक परसेंट की मिलावट ना हो, कहां मिलेगा मुझे?
फिफ्थ में हो। हम्म।
एट्थ लॉर्ड फिफ्थ में बैठा और व्यक्ति मुझे ये, व्यक्ति ये कह दे कि मुझे ज्ञान चाहिए और पूर्ण रूप से वो ज्ञान चाहिए जो मुझे पूर्णतः सत्य रूप में मिलेगा, उसमें किसी तरह की मिलावट ना हो। जानते हैं कहां भेजना पड़ेगा उस व्यक्ति को? शमशान भेजना पड़ेगा, क्योंकि शमशान जाकर उसके ज्ञान चक्षु खुलेंगे, लेकिन उसको डरा दिया जाएगा, शमशान जा रहे हो, किसी को साथ ले आओगे, कोई साथ आ जाएगा तुम्हारे, मतलब अगर शमशान जाओगे तो ही साथ आएगा, कहीं और जाओगे तो नहीं आएगा।
कहीं से भी आए।
समझ रहे हो बात को? You have to think in this way. अगर आपने अपनी सोच इस प्रकार की नहीं की तो कभी ज्योतिष में बाउंड्रीज को नहीं तोड़ पाओगे भाई। और ज्योतिष तुम्हारे उत्थान के लिए बना है, तुम्हें तुम्हें अपलिफ्ट करने के लिए बना है, बांधने के लिए नहीं बना। अगर तुम ज्योतिष पढ़ के बंध रहे हो ना कि मेरे आज मैं आज मैं नीला नहीं पहनूंगा, आज मैं हरा पहनूंगा, ये मैंने हरा डाला हुआ है, this is green, green is Mercury, my Mercury is activating ग्यारहवा घर, इलेवेंथ हाउस। इलेवेंथ हाउस देने का है या लेने का है?
ग्यारहवां घर जो है वो प्राप्त करने का है या त्यागने का है? प्राप्त करने का है, राइट।
प्राप्त करने का
अब यहां पर क्या इसको धारण करने से मैं जो देना चाहता हूं वो मैं देना बंद कर दूंगा?
वो तो वैसे ही चलेगा।
नहीं। अगर आप Astrology को सर पे बिठा लोगे तो आप ये कहोगे तो मरकरी एक्टिवेटेड है तो ग्रीन कलर डाला हुआ है, इससे ये हो जाएगा, इससे वो हो जाएगा। एक्टिवेशन यहां नहीं होती, एक्टिवेशन यहां होती है। एक्टिवेशन आपको मन मस्तिष्क में करनी पड़ेगी, कलर्स से एक्टिवेशन नहीं होती है। मेरे को बहुत दिक्कतें आई, मैंने एक वीडियो डाल दिया कि ज्ञाति कारक जिसका है वो ज्ञाति कारक का स्टोन कभी ना पहने, ज्ञाति कारक का स्टोन कभी ना पहने। अब किसी को बहुत पहले बताया होगा ज्ञाति कारक का स्टोन, अब यहां वो चीज अपने लिए मुसीबत बन गई, आपने तो ज्ञाति कारक का स्टोन <laughs> बताया था। अब मैं क्या बताऊं कि जिस व्यक्ति को छठे भाव की जागृति की आवश्यकता है, अष्टम भाव की जागृति की आवश्यकता, बारहवें घर की जागृति की आवश्यकता है, उसको ज्ञाति कारक का स्टोन ही सूट करेगा।
हम्म, अपने आप में यही है।
समझ रहे हो बात को? This is astrology. और ट्वेल्थ लॉर्ड जब फर्स्ट में बैठता है, आई थिंक सबकी बात करी हमने, फर्स्ट की नहीं की ना अभी, फर्स्ट की नहीं की, सेवंथ की नहीं की, सातवें घर की नहीं की, बारहवें घर का लॉर्ड जब सातवें में बैठ जाए तो हाँ क्या कहते हैं कि wife comes from a different background, cultural background, तो दूसरे कल्चरल बैकग्राउंड से आएगी वाइफ जो है, राइट।
फर्स्ट की नहीं कल्चरल डिफरेंस।
और दूसरा क्या कहेंगे, दूसरा ये भी तो कह सकते हैं कि वाइफ जो है केस कर देगी जिससे बहुत नुकसान हो जाएगा। Twelfth lord in seventh house, तो आपको नेगेटिव सुनने को क्या क्या मिलेगा?
हाँ। नेगेटिव।
ओहो, there will be loss in marriage, wife will come from a different cultural background, she may be a foreigner. ये सब चीजें आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। ये नॉर्मल प्रिडिक्शन है, हर कोई जानता है, आप समझ भी पाएंगे, किसी के चार्ट में देखेंगे लग भी जाएगा, ठीक है। बारीकी क्या है? बारीकी ये है कि भैया अगर अपना शादीशुदा रिश्ता बचाना है तो उस रिश्ते में त्याग और समर्पण लाना पड़ेगा। अगर रिश्ते में सिर्फ एक्सपेक्टेशंस बना के रखी ना कि आज ये मेरे लिए ये कर दे, आज ये मेरे लिए वो कर दे, जिस दिन इस ग्रह की दशा आ गई, ये जो ट्वेल्थ लॉर्ड सेवेंथ में बैठा है, या इससे जुड़े ग्रह की दशा आ गई जो इससे जुड़े हैं या इसको दृष्ट कर रहे हैं, जो भी रिलेशन बना रहे हैं, उस दिन विवाह समाप्त हो जाएगा। और तुम दोष किस चीज को दोगे? दोष दोगे ज्योतिष को। एक बात ध्यान रखना, देखो, मेरी खोज तो ज्योतिष की चल रही है और कब तक चलेगी मैं नहीं जानता, ठीक है, लेकिन मैं एक बात कह सकता हूं, बहुत अच्छे से कह सकता हूं, कुछ लोगों को समझ में आ जाएगी, जिन लोगों को समझ में आ जाएगी उन्हीं का बहुत है, ठीक है। सुनेंगे बहुत लोग, समझेंगे कुछ, अप्लाई करेंगे कुछ, और रियलाइजेशन होगा कुछ को, लेकिन जिन कुछ को होगा वही बहुत है। ज्योतिष में हर प्रॉब्लम, हर प्रॉब्लम एक आध्यात्मिक अवसर है। अगर आपको ज्योतिष समझ आएगा ना, तो ज्योतिष में हर समस्या एक आध्यात्मिक अवसर है, आध्यात्मिक रूप से आगे बढ़ने का, भौतिक रूप से आगे बढ़ने का। किसी का TWELFTH Lord FIFTH HOUSE में है, किसी का बारहवें घर का स्वामी पंचम भाव में है, और हम चाहे ना चाहें, लेकिन अगर भगवान चाहेगा और इस व्यक्ति ने अपनी यदि संतान को खो दिया, बारहवें घर का स्वामी पंचम भाव में है, यदि उसने संतान को अपनी खो दिया तो अब जीवन भर के लिए रोएगा वो कि यार भगवान ने मेरे को संतान दी थी वो छीन ली, भगवान ने मेरे को संतान दी थी छीन ली, भगवान ने संतान दी थी छीन ली। लेकिन आध्यात्मिक व्यक्ति जानते हो क्या कहेगा? कहेगा भगवान इस संतान को वापस लेके तूने अपने उस कथन को सिद्ध कर दिया जिसमें तू स्वयं ये कहता है कि तुम्हारा कोई नहीं है और तुम किसी के नहीं।
हम्म।
और अगर व्यक्ति ने ये चीज कह दी अपने मुख से, तो इसका अर्थ है कि पंचम भाव किस चीज का है? ज्ञान का है। आपको कुछ खोकर ही ज्ञान मिलेगा, पाकर नहीं मिलेगा। याद रखना ये बात। जिस व्यक्ति का बारहवें घर का स्वामी पंचम में हो, अगर उसको कुछ पाकर ज्ञान मिलना होगा ना, अगर वो ये सोचेगा मैं पा लूं, इस ज्ञान को पा लूं, भैया पूरी जिंदगी निकल जाएगी, ज्ञान नहीं मिलेगा। लेकिन जिस दिन कुछ खो गया तुमसे, जिस दिन तुम्हारा कुछ चला गया, चाहे वो तुम्हारी रिस्पेक्ट हो, तुम्हारी सेल्फ रिस्पेक्ट हो, जिसको आदमी कहता है अरे मेरा आत्मसम्मान है यार, उसने मुझे कैसे कह दिया, मेरा आत्मसम्मान है, मेरे आत्मसम्मान को ठेस चली गई। अगर तुम्हारा आत्मसम्मान भी चला गया ना, तो वो भी तुम्हें कुछ देकर जाएगा ज्ञान के रूप में। TWELFTH Lord इन फिफ्थ ये कहता है।
इसलिए बारहवें घर का स्वामी जब पंचम में हो ना, तो जो कुछ भी जा रहा है वो तुम्हें कुछ ज्ञान देने के लिए जा रहा है, लेने के लिए नहीं जा रहा। ये तुम्हारी जो है वो मुख बुद्धि जो है वो कह रही है कि भैया चला गया। इसलिए बारहवें का स्वामी जब एक फर्स्ट हाउस में हो, ट्वेल्थ लॉर्ड फर्स्ट हाउस में हो, फर्स्ट हाउस तो पूरा का पूरा आपका व्यक्तित्व है भाई, पूरा का पूरा कैरेक्टर है तुम्हारा, पूरा कैरेक्टर है तुम्हारा, संपूर्ण व्यक्तित्व तुम्हारा फर्स्ट हाउस है। सारी चीजें तुम्हारी पहले घर से जुड़ी हुई हैं। कोई कहे मेरा धन, मेरे संस्कार मेरे हैं, मेरी इच्छाएं मेरी हैं, मेरा घर मेरा है, मेरा मन मेरा है, मेरी मुक्ति मेरी है, किसकी है? सिर्फ तुम्हारी तो है। इसलिए जो पथ आपको मिला है, जो भगवान ने पथ आपको दिया है ना, उस पे आप मेरे साथ चल सकते हो, लेकिन मेरे लिए नहीं चल सकते। मेरे साथ चलना और मेरे लिए चलना बहुत अलग चीजें हैं। फर्स्ट हाउस डिफरेंशिएट कर देता है, वो सिर्फ आपका है और किसी का नहीं है। बाकी जगह आप शेयर कर सकते हो चीजों को, फर्स्ट हाउस से आप शेयर नहीं कर सकते। First house is completely yours. Twelfth lord first में गया और यदि आपके व्यक्तित्व में त्याग नहीं है, समर्पण नहीं है, तो आप अपने कैरेक्टर को कभी बिल्ड नहीं कर पाओगे। आप अपने, आप अपना चरित्र निर्माण कभी नहीं कर पाओगे, कभी भी नहीं कर पाओगे। वो चरित्र निर्माण हो ये आवश्यक है, और वो होगा तभी जब आप ट्वेल्थ हाउस को जान पाएंगे। और आज की डेट में आप बुक्स में क्या पढ़ोगे, उसको नॉर्मली क्या कहोगे, ये आदमी बड़ा खर्चीला होगा। अरे व्हाट द हेल यार, खर्चीला होना, ये होना, ये क्या है? ये तो हर आदमी खर्चीला ही है।
खर्चना तो खर्चना तो जीवन भर ही है, चलना।
अब किसी को कहो, अब ज्योतिष में आजकल बड़े-बड़े अनुभव होते हैं। मैंने किसी को बोला वैसे जब मैं पहले ज्योतिष करता था कि भाई बहुत खर्चा करते हो तुम। हाँ जी बिल्कुल करते हैं, टीवी लाए, फ्रिज लाए।
<laughs>
जब पहले ज्योतिष करते थे तो यही सब प्रिडिक्शन होती थी, तुम्हें बड़ा गुस्सा आता है, तुम्हें ये होता है वो होता है। जब आदमी शुरुआत करता है ज्योतिष इन्हीं चीजों से करता, क्या करे। तो ट्वेल्थ लॉर्ड जब फर्स्ट हाउस में बैठता है तो ट्वेल्थ लॉर्ड फर्स्ट हाउस में बैठकर ये कहता है कि यदि तुम्हें अपने व्यक्तित्व का निर्माण करना है, अपने चरित्र का निर्माण करना है, तो you have to know what is devotion, you know what is समर्पण, you know what is let go. बांधो मत किसी चीज से, किसी भी चीज से अपेक्षा मत रखो। मेरे पास बहुत से जो मेरे बहुत क्लोज में मेरे जो स्टूडेंट हैं वो मेरे को पूछते रहते हैं बीच में पिंग करके, सर मेरा बड़ा मन कर रहा है मिलने का, मैं आ जाऊं, मेरा बड़ा मन कर रहा है मिलने का, मैं आ जाऊं। मैं उनको कभी हाँ नहीं करता।
अब प्रॉब्लम ये नहीं है कि उनके मिलने से मुझे तकलीफ है, लेकिन जितना वो मुझसे मिलेंगे ना, उनकी तकलीफ बढ़ेगी, मेरी नहीं बढ़ेगी।
हम्म।
मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, तुम मिल लो, कोई भी मिल ले। मेरे तो जितने भी परमात्मा ने मुझे स्टूडेंट दिए हैं, मेरे लिए तो सब मेरे अपने ही हैं, तो मुझसे कोई भी मिलेगा मुझे प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन भैया तुम क्यों अपने बारहवें घर को खराब कर रहे हो बार बार वो आसक्ति लाके? समझ रहे हो बात को? That is twelfth lord in first house, you have to think in that. आपको वैसा ही सोचना पड़ेगा, अन्यथा आप अपने व्यक्तित्व से कभी, एक बात याद रखना जीवन में, इस दुनिया में तुम किसी को जानो या ना जानो, मान लो मैं कहूं कि मैं मुझे सौरभ को जानना है, जिस दिन मैंने स्वयं को जान लिया उस दिन मैं सौरभ को भी जान जाऊंगा, मैं हितेश को भी जान जाऊंगा, मलव को भी, विनय को भी, अमित को भी। लेकिन अगर मैंने स्वयं को नहीं जाना ना, तो मैं पूरी जिंदगी धक्के खाता रहूंगा, लेकिन कभी मैं दुनिया भर की बातें कहूंगा मैंने उसे जान लिया, अरे मैं समझ गया बहुत तेज आदमी है। अरे तुम किसको मूर्ख बना रहे हो? स्वयं को समझे नहीं, दूसरे को समझने का दावा ठोक रहे हो। फर्स्ट हाउस स्वयं को समझना है, और इसको और वे में तुम क्या कह सकते हो, ट्वेल्थ लॉर्ड फर्स्ट हाउस में अगर आपके अंदर चैरिटी नहीं है, आपके अंदर दया भावना नहीं है, आपके अंदर क्षमा भाव नहीं है, तो आप अपने शरीर का हानि कर लोगे, आप अपने शरीर को चौपट कर दोगे। आप कहोगे यार मेरे शरीर में ये क्या हो गया, ये क्या हो गया। अरे सोच के देखो ना, क्यों हुआ ये, इसके पीछे का कारण क्या है, इसका मूल जड़ क्या है, समझ रहे हो? ये ट्वेल्थ हाउस है, ट्वेल्थ लॉर्ड है। इसीलिए मैं फिर बोलता हूं कि हमारे शास्त्र ट्वेल्थ हाउस, अगर हम अपने शास्त्रों से जुड़कर ट्वेल्थ हाउस को समझे ना, तो हमारे शास्त्र धर्म किसको कहते हैं, हमारे शास्त्र धर्म और ज्योतिष को और शास्त्रों को मिलाएं तो ज्योतिष क्या है, ज्योतिष को वेद का चक्षु क्यों कहा गया है कि जो बातें वेद में है उन बातों को समझने के लिए ज्योतिष एक साधन है जो आपको दिखा सकता है। इसलिए जब हम धर्म का भाव नवम भाव देखते हैं और बारहवां घर जो है वो किस चीज का है, बारहवां घर वो धर्म का वास है। और आप शास्त्रों में पढ़ोगे तो तो धर्म कहाँ वास करता है जानते हो? ये ये सवाल आता है कि धर्म कहाँ वास करता है। धर्म क्षमा में वास करता है। जहां क्षमा है वहां धर्म वास करेगा, उस जगह धर्म होगा। जहां फॉरगिवनेस है वहां धर्म ने आना ही आना है, वहां होगा ही होगा वो। और जहां फॉरगिवनेस नहीं है वो धर्म वहां से लौट जाएगा, वापस चला जाएगा। बोले इसमें दया नहीं है, करुणा नहीं है, क्षमा नहीं है, क्या करेंगे हम?
और जो एक चीज, एकमात्र चीज जो धर्म की सबसे बड़ी हानि करती है वो अष्टम भाव है। नाइन्थ लॉर्ड का अष्टम है ना, अष्टम किस चीज का है?
हम्म।
निज दोष। इसलिए सबसे बड़ा निज दोष क्या हो सकता है? क्रोध है। क्रोध से धर्म की हानि होती है।
हम्म।
अगर धर्म का कोई नाश करता है, पूछते हैं ना कि भाई धर्म वास कहां करता है? धर्म वास करता है क्षमा में। और धर्म का नाश कौन करता है? धर्म का नाश करता है क्रोध। इसलिए यदि आपको कोई दुनिया भर की बातें कहे तो मुस्कुरा के कहो दो तीन और कह दे यार। क्यों? उससे तुम्हारा पेशेंस डेवलप होगा और तुम्हारे TWELFTH HOUSE को मजबूती मिलेगी, तुम मुक्ति की ओर और अग्रसर हो जाओ। इसलिए इस दुनिया में सबसे अच्छी रेमेडी है अपनी पेशेंस की लिमिट को टेस्ट करते रहे कि तुम कितना लेट गो कर सकते हो, कितना कितना दे सकते हो, कितना अपनी तरफ से छोड़ सकते हो चीजों को। जिस दिन मन के अंदर वो भाव पूर्णता आ जाए ना कि आज मैं उस स्टेट में हूं कि सब कुछ छोड़ सकता हूं, जिस दिन वो स्टेट आ जाए, जिस दिन आप ये कहो आज मैं इस स्टेट में हूं, मेरा मन करे आज के आज अभी के अभी छोड़ता हूं, वो दिन आपका रियल इंडिपेंडेंस डे है। Celebrate that day. उस दिन किसी नेशनल एंथम को आपको गाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। You are free, you are free from everything. That is TWELFTH HOUSE. और आज TWELFTH HOUSE को बोलने से पहले मैं एक चीज जरूर कहूंगा, क्योंकि हम सब लोग यहाँ बैठे हैं, बाकी लोग इस चीज को सुन भी रहे हैं हमारे यहाँ पे सब, कि हमारे एक बहुत प्रिय स्टूडेंट जो है, जो मेरे प्रिय स्टूडेंट भी कहो या मेरे प्रिय मित्र भी कहो, दिनेश बाली जी जो है ना, वो कल स्वर्ग से धार गए, वो नहीं रहे किसी कारणवश जो भी है। तो मैं चाहूंगा हम सब लोग और जो इसको देख रहे हैं उनकी आत्मा के लिए शांति प्रार्थना करें, ताकि उनको भगवान के श्री चरणों में जगह मिले। बहुत अच्छे स्टूडेंट थे हमारे, लेकिन वही है कि जीवन और मृत्यु का कोई उपाय नहीं है। ज्योतिष में कोई उपाय नहीं है। अगर कोई कहे कि ज्योतिष में उपाय है, जीवन और मृत्यु का कोई उपाय नहीं है। ईश्वर की दी हुई है, ईश्वर ही लेगा। मैं चाहूंगा सब लोग उनकी आत्मा के लिए शांति मांगे ईश्वर से और उनके श्री चरणों में जगह मांगे। ठीक है जी, तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे। शुभ रात्रि, जय श्री राम।